आपकी। मैंने आपके इस क्षेत्र में विकास की कोई कमी नहीं छोड़ी है। ऐसा कोई काम नहीं है जो मैंने सड़क पे, धरती पे नहीं उतारा है। साथियों, आज हम तारानगर को और तारानगर का आने वाला भविष्य हमारे नौजवान साथी, आज उनके भविष्य के लिए मैं कई योजनाएँ लेके आया हूँ। वो आने वाली पीढ़ी के लिए मैंने दिल से, जब चुनाव हुआ था डोटासरा जी, तो मुझे मुझे यहाँ के किसानों ने कहा, मेरे परिवार के लोगों ने कहा कि तेरे दादाजियों ने, तेरे दादाओं ने, दादियों ने आजादी की लड़ाई लड़ी, तुम्हें इस नहर की लड़ाई लड़नी पड़ेगी। बीजेपी के राज में, बीजेपी के राज में 2005 में ये राजेंद्र सिंह जी राठौड़ उस वक्त मंत्री थे, उनके भी दस्तखतों से ये नहर का रकबा हमारा काट दिया गया था। यह शर्म की बात थी कि किसान के नौजवानों का गला काटा इन्होंने, और मैंने लड़ाई स्वीकार की, मैंने ये लड़ाई स्वीकार की और जंग में कूद गया। मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा, मैं 42 साल से आपकी सेवा कर रहा हूं, छोटे भाई की तरह, शिष्य की तरह। मुझे एक चीज चाहिए, मेरे किसानों के लिए, मेरे नौजवानों के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए मुझे नहर चाहिए, नहर। और उन्होंने मुझे हां भरी और उन्होंने बीस हजार हेक्टेयर जमीन हमें स्वीकृत की। दस हजार का काम पूरा हुआ, हुआ कि नहीं? हुआ कि नहीं? दस हजार पे काम चल रहा है तेजी से। साथियों, आज इस तारानगर में विकास की तरफ, तारानगर के अंदर आने वाले युवाओं के लिए, चाहे किसी जाति का हो, किसी वर्ग का हो, युवा मेरा लाडला है, मेरा दिल का टुकड़ा है। मैंने सारी स्कीमें छत्तीस कौम को साथ लेके बनाई है, छत्तीस कौम के लोगों के लिए बनाई है, छत्तीस कौम के युवाओं के लिए बनाई है।
नरेंद्र बुडानिया
मैंने तारानगर में शांति को कायम रखा है, शांति को कायम रखा है, सद्भाव को कायम रखा है। जिस दिन मैंने शपथ ली उसी दिन अधिकारियों को कह दिया, पुलिस को कह दिया कि बाहर का कोई व्यक्ति घुस गया तारानगर में तो टांगे तोड़ दूंगा उसकी, कोई नहीं घुसेगा। और पांच साल तक शांति रही कि नहीं? शांति रही कि नहीं? साथियों, चिंता है अब इस बात की, चिंता इस बात की है कि ये नहर का रकबा, ये मेरे दिलों की धड़कन, मैं पूरे तारानगर में नहर का जाल बिछाना चाहता हूं और ये रोकना चाहेंगे, ये रोकना चाहेंगे, मेरा सपना अधूरा रह जाएगा। साथियों, मेरे युवाओं का सपना अधूरा रह जाएगा।
बुडानिया जी तुम संघर्ष करो, बुडानिया जी तुम संघर्ष करो,
हम तुम्हारे साथ हैं।
ये लड़ाई अध्यक्ष जी, ये लड़ाई नहर बनाने वाले और नहर काटने वाले के बीच में है। ये लड़ाई विकास और अन्याय, विकास और उसको रोकने वाले के विरुद्ध लड़ाई है। मैंने नौजवानों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में काम किया है। मैंने आपको कहा था अभी डोटासरा जी, आपके सामने क्या हूं, एक लक्ष्मणगढ़ के शेर ने, एक लक्ष्मणगढ़ के शेर ने एक चूरू के गादड़ को ललकारा। हमने तो सोचा था कि आपका चैलेंज स्वीकार करेगा, लेकिन छोड़ के भाग गया भगोड़ा।
रण छोड़, रण छोड़।
अध्यक्ष जी, वो आपकी, आपके चैलेंज से घबरा गया। कभी राजाखेड़ा, कभी बीकानेर, कभी तारानगर। यहां तारानगर में पहले चरा हुआ था, इसलिए तारानगर में आ गया। अरे उसको मालूम नहीं था कि यहां दूसरा शेर बैठा है।
बब्बर शेर।
बैठा है कि नहीं? साथियों, मोरिया बुला दूंगा इसका।
प्याओ प्याओ।
मोरिया बुलाओगे कि नहीं?
सागा
मोरिया बुलाओगे कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल। बुला देंगे।
सागा।
साथियों, ये चरा हुआ व्यक्ति है, ये चुनाव कैसे लड़ता है इसको समझना पड़ेगा आपको। ये डराता है, ये धमकाता है, कर्मचारियों को धमकाता है, गरीब लोगों को धमकाता है, ऐसे करके देखता है। एक ही बात कहना चाहता हूं, डर गए तो मर गए। डरना मत मेरे भाइयों, अरे डरना मत। तुम जो है जेलियां लेके खड़े हो जाना बूथों पे, अपने खड़े हो जाना बूथों पे। ये आएंगे बाहर के लोग यहां तारानगर को चरने के लिए। आप चरने मत देना मेरा भाइयों, सावधान हो जाओ। एक तरफ गरीब किसान का बेटा है, एक तरफ हजार करोड़ का मालिक मेरे सामने चुनाव लड़ रहा है। हजार करोड़ का मालिक यहां हर प्रकार से यहां की लोगों की इज्जत लूटने की कोशिश करेगा, लेकिन सावधान रहना आप, सावधान रहना आप, सावधान रहोगे नहीं? अध्यक्ष जी को भरोसा दिलाओ, ऊंचा हाथ करके दिलाओ।
आवाज दो, आवाज दो।
हम एक हैं।
साथियों, अध्यक्ष जी बताना चाहता हूं, कल उन्होंने नामांकन किया था यहां पर, यहां के लोग नहीं आए। चूरू से, सरदारशहर से, राजगढ़ से, झुंझुनू से और राजस्थान के सभी वो लोग सभी लोग इकट्ठे हो गए यहां करके यहां। लेकिन उनको कहना पड़ा, रात को धमकाया उसने कि तारानगर में बढ़ा दे, निकाल के बढ़ना। साथियों, ये सब हथकंडे अपनाएंगे, लेकिन मैं कहना चाहता हूं, डरना मत, डरना मत, मोरिया बुलाऊंगा इसका।
साथियों, आपके लिए जान दे दूंगा, आपके लिए जान दे दूंगा, तारानगर को खराब नहीं होने दूंगा। मैंने तारानगर को सींचा है पांच साल मेरे पसीने की से, मेरी मेहनत से सींचा है मैंने। आज वो आके चढ़ना चाहता है यहां पर। ये भीड़ नहीं है, ये भीड़ नहीं है, ये तारानगर की धरती है जो सोना उगलेगी, पूरे खेतों में जो पानी लगेगा। साथियों, ये मुझे हर तरीके से हराने की कोशिश करेंगे, निर्दलीय उम्मीदवार खड़े करेंगे, कोई 500 वोट लेगा, कोई 1000 वोट लेगा, मेरे वोट खराब करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको कहना चाहता हूं, नकार देना ऐसे लोगों को, घुसने मत देना गांवों के अंदर। ये सब लालच दे के खड़े करेंगे ये लोग। साथियों, साथियों, बनने से पहले घिगोना काम शुरू कर दिया अध्यक्ष जी। हमारे यहां पर मेरे सामने उम्मीदवार है कम्युनिस्ट भाई निर्मल कुमार प्रजापत। अरे मेरे, मेरे, मेरे से टक्कर लेना तो भूल गया, और वहां पे बीदासर के अंदर एक शेखावत एसएचओ से दबाव डाल के, एक जगदीश सिंह शेखावत को दबाव डाल के हमारे उस निर्मल को अदालत के अंदर मजबूर किया सरेंडर होने के लिए। निर्मल भाई, घबराने की जरूरत नहीं है, वोटों में तो मैं लड़ाई लड़ूंगा आपसे, लेकिन आपके साथ अन्याय हुआ तो सड़क मैं भरूंगा आपके लिए, मैं लड़ूंगा आपके लिए। अब साथियों, मुझे मालूम है आप 10 बजे बैठे हो, मैं अंत में इतना ही कहूंगा, मेरा सपना तोड़ मत देना जवानों। मैं आपके नहर की लड़ाई लड़ रहा हूं, आपके आने वाली पीढ़ी की लड़ाई लड़ रहा हूं। ये लोग आ गए तो सब कुछ खत्म कर देंगे आपको। ये लड़ाई, ये लड़ाई एक किसान के बेटे और एक सामंत शाही के विचारों के साथ है। सामंत शाही के अध्यक्ष जी, एक आधा आदमी था हमारे पास में जो कहते थे कांग्रेस हमारी मां है, कांग्रेस हमारी मां है। हम उनको कहते थे, हमारे पास कुछ ही थे, जय माता जी की बोलते थे उनको।
जय राजेंद्र सिंह आए, रातों रात भाग गए हमें छोड़ के। रातों रात मां कहां चली गई पता नहीं। मैंने कहा दोस्तों, मैंने कहा एक जाएगा हजार आएंगे, एक जाएगा हजार आएंगे। अध्यक्ष जी, नेता प्रतिपक्ष कहने वाला कहता है बड़ा आदमी है। मैं कहता हूं तीन दिन का नेता पक्ष प्रतिपक्ष है, मात्र तीन दिन का, वो भी डेढ़ दिन विधानसभा चली, डेढ़ दिन चलने नहीं दी इन्होंने। इतने ही नेता प्रतिपक्ष है। अरे इतने दिन एक गरीब लड़के के साथ, एक कमजोर तबके के साथ तूने लड़ाई लड़ी है चूरू के अंदर, लूटा है तूने चूरू को तीस साल। मां कहने वाला, पहला प्यार करने वाला छुरा घोंप करके तारानगर में आ गया। लेकिन अब अब एक जनता के सेवक के साथ, तैतीस कौम को साथ लेके चलने वाले के साथ, किसानों के लिए मरने वाला व्यक्ति आपके सामने है। आपके सामने छोड़ूंगा नहीं। याद कर लीजिए, विधानसभा में जाना नहीं पाए। मैं बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं आपको, बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं।